तो बिग बॉस OTT सीजन 2 तो खतम हो चुका है लिकिन ऐसा लग रहा है कि बिग बॉस OTT सीजन 2 की जो अंदर की बाते हैं वो खतम होने का नाम नहीं ले रही चलिए हम आपको बताते हैं कि ये वीडियो किस चीज के बारे में है तो जैसे कि आप सबको याद होगा कि बिग बॉस OTT सीजन 2 के घर में अविनाश सजदेव ने फलक नास को कहा था कि वो उन्हें पसंद करने लगे है और उसके बाद जब वो दोनों जिन बाहर आये और दोनों से पूछा गया कि एक्जाक उनका स्टेटिस क्या है तो फलक और अविनाश दोनों ने यही कहा है कि वो अभी टाइम ले रहे हैं और फिलाल इस रिलेशन्चिप को कोई वो नाम नहीं देना चाहते हैं वो एक दूसरे को और जानना चाहते हैं अब अब आपको बताते हैं कि अगर आपको याद होगा कि जब अविनाश और फलक दोनों ही घर में थे तब एक न्यूस आई थी कि किस तरह से अविनाश ने फलक की बहन शफक नास को डेट किया है आज से तकरीबन 10-11 साल पहले उन्होंने एक शो किया था तेरी मेरी लव स्टोरीज जहां पे अविनाश ने डेट किया था शफक को और वो जो रिलेशनशिप था वो कहीं 6 माईना लास्ट किया था अब जब अविनाश घर के बहार आए तो अविनाश ने कहा कि उन्होंने शफक को कभी भी डेट नहीं किया इस बात से शफक अब इतनी जादा नाराज हो गई है कि उन्होंने पब्लिक लिए एक स्टेट्मेंट इशू किया है शफक का कहना है कि अविनाश जूट कह रहा है of course they were in a relationship शफक का ये भी कहना है कि शायद हो सकता है क्योंकि अविनाश औरड़ी इतने सारे relationship में रह चुके है तो ये relationship उनके mind से slip हो गया होगा लेकिन शफक ये relationship कभी नहीं बूल सकती क्योंकि अविनाश के साथ जो उनका relationship था वो उनका पहला serious relationship था इस पे जब media portal ने अविनाश ने contact किया तो अविनाश ने अपना वही statement कहा कि उन्होंने कभी भी शफक को date नहीं किया और वो आज भी अपने statement को लेके पूरी तरह से शौर है तो अब देखना ये होगा कि ये सारे drama का ये सारे conversations का end नतीज़ा क्या है या फिर हो रही है तयारी Big Boss 17 की आप हमें बताईए कि आपको क्या लगता है comment section में और ऐसे ही updates के लिए follow कीचे Glitz Vision USA Hi this is Megha Ray and you're watching me on Glitz Vision USA